दोस्तों क्या आप जानते हैं 2022 IPL में 20 लाक बेस प्राइस की साथ खेलने वाला कुलकता नाइट राइडर्स का बॉलिंग आलांडर अनुकूल रही ने 2018 अंडर 19 वर्ल्ड कप के 6 मैचों में 14 विकेट लेकर अपने टीम को जीत में मदद करके संसनी फैला दी थी जिसके बाद 2018 IPL में मुंबई इंडियस ने उने 20 लाक में अपने टीम ने सामिल कर लिया था मगर रविंदर जडेजा को अपना हीरो मानने वाले इस लैप्ट हैंड सपिंग बॉलर को 4 साल तक बैंज पर बठाकर मुंबई इंडियस ने उने रिलीज कर दिया दोस्तों एक आनियक ऐसे पीड़दाई किर्केटर की है जो बियार के समस्तिपूर के पास अपने छोटे से गाओं में गली मौले में रबड़ और टेनिस बोल से किर्केट खेलता था और फिर सिरफ किर्केट खेलने के लिए 15 साल की उमर में गर परिवार को छोड़ कर अपने सपनों का बैक पैक करके ट्रेन पकड़कर जारखंड के सहर जमसेदपूर चला गया जेग में पैसे नहीं थे मगर सपना इतना बड़ा था कि एक दिन किर्केटर बनूगा और इंडिया के लिए खेलूगा दोस्तों सकसर्ज किसी लाइफ स्टाइल की मोताज नहीं होती और फिर अनुकूल रोज जिने अपने डिसी प्लेन डेडिकेशन और हाड़ वरक की बदोलत गली किर्केट से आई पिल तक का सफर आज के यूद के लिए एक तमाचा है जो कहते हैं ना कि गरवालों का सपोर्ट नहीं है पैसे का अबावा स्किल नहीं है परिस्तितिया फेवर में नहीं है संसातनों का अबावा वगरह वगरह दोस्तों इस सारी बाते जानकर मुझे इसा लगा अनुकूल की स्टोरी आप तक जरूर पहुंचाने चाहिए जो आज करोड़ो युद के लिए एक मोटिवेशन है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं इस कानी की सुरवात होती है 1998 में जब बियार की एक मिडल क्लास फैमली में जिनके पिता एक एडवोकेट और मा उस वाइब के गर चार बाई बैनों में सबसे छोटे अनुकूल रोई का जनम हुआ जिनके पापा का सपना था बेटे को पठा लिखा कर एक ओफिसर बनाऊँगा लेकिन अनुकूल ने MS-29 से इंस्पायर होकर अपने इंड्रेस्ट के चलते किर्केट खेलना स्टार्ट किया मगर बियार में उन्देरों किर्केट खेलने वाला कोई नहीं था और फिर स्कोलिंग के दुरान अनुकूल कुछ समय तक समस्तीपूर में किर्केट खेलकर जमसेदपूर चले गई जहां जारखन किर्केट अकाडमी कदमा को जवाइन कर किर्केट स्केल डिवलोप करना स्टार्ट किया मगर पोस बरजेश कुमार जाओ और वीवेंकर ड्राम के कहने पर अनुकूल ने स्पिन बोलिंग स्टार्ट किन जिसके बाद उनकी असली काने की सुरुवात हुई दोस्तों अनुकूल ने 12-12 गंटे नेट प्रैक्टिस कर सिरफ 3 साल में एट दी एज ओफ 19 अपनी बोलिंग को सार्ट का सैल्ट में स्पिन बोलर बन गई जिने 2017 में इंगलेंड के अगनेस्ट अंडर 19 ODA सिरीज में पहली बार खेलने का मौका मिला और फिर अनुकूल ने हाथ आई साफसर को सिरीज में आईस्ट विगेट लेकर अपनी जिन्दकी का बोल्ड नाउसर बना दिया और लेजन्डरी राउंड दरविड को इंप्रैस का 2018 अंडर 19 वर्ल्ड कप में अपनी जगाय बनाई मगर वर्ल्ड कप से ठीक पहले इंजरी के वज़े से उनका पूरा दोर शुरू हुआ लेकिन अनुकूल ने हार नहीं मानी और इंजरी से बार निकल कर एक चैंपिन के तरह तगड़ा कमबैक किया और वर्ल्ड कप के 6 मैचों में 14 विगेट लेकर अपने टीम को जीद में मदद करके रात और रात इंडिया के राइजिंग स्टार किर्केटर बन गई और फिर उनकी बोलिंग स्टेट से इंप्रैस होकर उनकी बीडिंग हुई आईपिन 2018 में जहां मुंबई इंडियेज ने उन्हें 20 लाक में अपने टीम में सामिल कर लिया मगर खेलने का अवसर नहीं मिला और फिर अनुकूल ने अपने नीट्स और डिमांड्स को देखती हुई जारखंड के लिए 2018 वीजा जारे ट्रोफी में लिस्टे किर्केट की शुरुवात कर अपनी एक्स्ट्रा ओर्डिनरी परफॉर्मंस की बदोलत रंजे ट्रोफी लिस्टे किर्केट के 9 मैचों में 30 विगेट लेकर एक पर फिर सेलेक्टर्स को इंप्रेस किया और फिर 2019 सेयद मुस्ताकले ट्रोफी डोमेस्टिक 2020 किर्केट से इंप्रेस होकर मुंबई इंडियेज ने उन्हें 20 लाक में रिटेन कर लिया मगर उन्हें सिरफ एक मैच खेलने का अवसर मिला और एक ही मिकेट से संतोस करना पड़ा लेकिन 2020 और फिर 2021 आईप्यल में मुंबई इंडियेज ने उनके डोमेस्टिक किर्केट में लगातार आउटस्टेंडिंग खेल की बदोलत उन्हें फिर 20 लाक बेस प्राइस में रिटेन किया और फिर लगातार चार साल तक बेंच पर बठाकर 2022 में रिलीज कर दिया ये सा एंसिडेंट किसी भी किर्केटर के केरियर को डिस्टोई कर सकता है यार मगर 2022 आईप्यल मेगा उक्षन के दुरान फॉलकाता नाइट राइडर्स ने उन्हें 20 लाक में खरीद लिया और फिर अनुपुल रॉय ने रास्तना रॉयल के अगनेस अपनी एकोनोमिकल बॉलिंग कर टीम को जीद में मदद करके केक यार के बरोसे पर खरे उदरे दोस्तो अनुपुल की स्टोरी आपको यहीं बताती है कि जिन्द की आपको किसी भी रास्ते पर लेके जा रही हो साइध परिस्टितिया आपके कंट्रोल में ना हो आप जो चाते हो वो वैसा नहीं हो रहा हो फिर भी आप अपना बैस्ट देने से कभी पिछे मत अटना क्योंकि याद रखना यदि आप अपना बैस्ट करते हैं तो वक्त भी एक दिन आपका इंजाग जरूर करेगा तो दोस्तों ये थे अनुकुल रोए अगर आप अनुकुल के फैन है तो इस वीडियो कर दो लाइक और चैनल को कर दो सब्सक्राइब वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक्यू सो मत